हेलो एवरीवन, आप में से सभी के पास किसी न किसी bank में ज़रूर account होगा। अगर आपका किसी भी bank में account है तो आज मैं आपको ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जिससे आप घर बैठे जो है अपने किसी भी bank ka Balance check kr सकते हैं और जो है अपना ifsc code जान सकते हैं और आपका bank खुला है या बंद है या किसी कोई भी bank खुला है या बंद है, ठीक है, और आपके नज़दीकी में कहाँ कहाँ atm है, कौन कौन सा bank है, ये सारी चीज़ आप उस ऐप में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जब भी कोई न्यू video अपलोड करूं तो आपको मिले हमारे video की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ जाएंगे। मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद जो है सिंपली आपको प्ले स्टोर में एक ऐप सर्च करना होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा, सर्च बार में, सर्च बार में आपको सर्च करना होगा, लिखना होगा check balance, check balance, ठीक है। ये check balance जैसे ही आप लिखेंगे, देखिए सबसे टॉप में ही आपका ये जो ऐप आ जाएगा check balance. आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करके जो है अपना ऐप डाउनलोड कर लेंगे। ऐसे मैंने इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक पे क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है, तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे हम उसको ओपन कर लेंगे, ठीक है, ओपन करने के बाद यहाँ से यहाँ जो हमको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। आप अगर हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो आप हिंदी कर सकते हैं, अगर हिंदी इंग्लिश करना चाहेंगे जो भी आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें। तो यहाँ पे मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद जो है सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, देखिए यहाँ से जितने भी bank हैं ये सारे bank का यहाँ पे जो है लिस्ट आ गया, नाम आ गया, ठीक है, ये सारे bank का नाम आ गया। आपका खाता, आपका account जिस भी bank में है, ठीक है, उस bank पे आप क्लिक करके उसकी जानकारी ले पाएंगे, ठीक है। जैसे कि मेरा फॉर एग्जांपल के लिए, जैसे मेरा जो है account State Bank of India में, तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपका जो है bank ऑफ बड़ौदा में है या पंजाब में है या एक्सिस में है या HDFC में है, तो यहाँ पे आपको जो है सर्च, यहाँ पे आप सर्च करके भी आप ढूंढ सकते हैं या आप जो देख सकते हैं स्क्रॉल डाउन करके, ठीक है। जो भी आपका जो है जिस bank में account है आप उस पर जो है क्लिक कर देंगे। जैसे मैं स्टेट bank ऑफ इंडिया पे क्लिक करने वाला हूँ, जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो है पहला फीचर्स की बात करते हैं, तो इसे बैलेंस मुझे चेक करना है, तो बैलेंस कैसे चेक कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे जो है check balance का होगा ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपके पास जो है फिर एक ऑप्शन आएगा चेक bank Balance, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उस पर क्लिक करने के बाद अलाउ मांगा जाएगा तो आप अलाउ कर देंगे, ठीक है, और ऑटोमेटिकली ये मिस कॉल चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में दो सिम है तो आप सिम सेलेक्ट करेंगे, सिम वन और सिम टू, जो अगर आपका जो है जो, और वही सिम से आपको मिस कॉल करना है जो आपके bank account में लिंक है, ठीक है। ये चीज़ का आपको ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे मिस कॉल करेंगे, मिस कॉल करने के बाद जो है एसएमएस द्वारा आपको बैलेंस की जानकारी मिल जाए, ठीक है। अगर आप चाहें तो Mini statement भी आप देख सकते हैं। तो Mini statement देखने के लिए यहाँ पे देखिए get mini get mini statement, तो इस पर आप क्लिक करके, ठीक है, यहाँ से अपना Mini statement भी आप देख सकते हैं। और नेक्स्ट फीचर्स की अगर हम बात करें तो आप यहाँ से ये भी जान सकते हैं कि आज यहाँ देखिए इस bank ओपन टुडे, क्या aaj bank khula है या बंद है, ये आप जान सकते हो, ठीक है। अगर आप जानना चाहेंगे कि sbi bank आज खुला है या बंद है, ठीक है, अगर आप दूसरे bank की जानकारी लेना चाहते हैं तो आप दूसरे bank में जाना होगा। जैसे कि यहाँ मैंने जो है एस बी आई सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पे हमको एस बी आई की जानकारी मिलेगी कि एस बी आई आज खुला है या नहीं, ठीक है। अगर आपको जो है bank ऑफ बड़ौदा का करना है तो यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे बैक करके वहाँ bank ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट करके फिर इस ऑप्शन पे आके आपको चेक करना है। तो यहाँ पे एस बी आई में एस बी आई जानना चाह रहा हूँ कि एस बी आई आज bank खुला है या नहीं खुला है, ठीक है। तो आप जो है इस bank ओपन टुडे पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ पे जो है स्टेट सेलेक्ट करना होगा, यानी कौन सा स्टेट का जानना चाहते हैं कि bank एस बी आई खुला है या नहीं। तो यहाँ पे मैं स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप जो भी स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी आप स्टेट के बारे में जानना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मैं बिहार सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आज जो है बिहार में जितने भी, यानी बिहार में जितने भी एस बी आई ब्रांच है वो आज ओपन है। देखिए यहाँ पे ओपन है, ठीक है। अगर क्लोज होगा तो यहाँ पे जो है क्लोज लिखा आएगा, ठीक है। तो आप ऐसे आप जो चेक कर सकते हैं, ठीक है, आपका मतलब जो खुला है या नहीं खुला है, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं एटीएम, ठीक है। ये एटीएम आप जो इस एटीएम से आप चेक कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से ये चेक कर सकते हैं। अगर कभी-कभी जो है हम अनजान शहर में चले जाते हैं तो मुझे ये नहीं पता होता कि हमारे आसपास कौन सा एटीएम है। अगर आपको कैश विड्रॉ करने की ज़रूरत होती है तो आपको ये पता नहीं होता कि हमारे आसपास जो है कौन सा bank का एटीएम है, कहाँ पे है, ठीक है। तो आप जो सिंपली इस ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं, इस फीचर्स का आप आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपको जो है फिर क्लिक करना है एटीएम नियर बाई, इस पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आपके नज़दीक में जितने भी एटीएम होंगे सारा लिस्ट आ जाएगा आपके पास। देखिए हमारे जो नज़दीक में ये इंडसइंड bank का है, एक्सिस bank का, state of state state bank of India का है, आईसीआईसीआई का है, ये सारे जो है इतने सारे bank का जो है हमारे नज़दीक में एटीएम अवेलेबल है। अगर आप जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए अगर मुझे एक्सिस bank के एटीएम पे जाना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ जैसे आप क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद जो है आप जो है उस एटीएम पे जो है ऑटोमेटिक जो है मैप ऑन हो जाएगा, आप उस एटीएम पे आपको ले जाया जाएगा, ठीक है। फिर हम दोबारा बैक आ जाते हैं। हम नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं। तो नेक्स्ट फीचर की बात हम करते हैं कि जो है ifsc code हम कैसे जान सकते हैं, ठीक है। ifsc code, ये देखिए एक ifsc code का जो है एक हमारे पास जो है यहाँ पे ऑप्शन होगा एक ifsc code है, ठीक है। ifsc code जैसे कि sbi का, जैसे हम sbi पे अभी जो है sbi पे है तो आप sbi के ifsc code ही जान सकते हैं। अगर आप bank ऑफ बड़ौदा का जानना चाहते हैं एक्सिस पे, तो पहले आपको वहाँ सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ifsc code पे सिलेक्ट मतलब जो क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है पहले आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा, कौन सा स्टेट का जानना चाह रहे हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ बिहार। जैसे आप बिहार सेलेक्ट कर लेंगे उस पर जो है क्लिक ओके कर देंगे। क्लिक करने के बाद, ठीक है, यहाँ पे आपको जो सिटी सेलेक्ट करना होगा। आप जैसे अगर आप अपनी सिटी के ifsc code जानना चाहते हैं तो आप अपना यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे अपना सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ अपना सिटी सेलेक्ट कर लेंगे, सिटी जो जो भी आपका सिटी है, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए जैसे यहाँ पे देखिए भागलपुर है, ठीक है। ये कोई भी आप जो भी आप जिस भी सिटी का जानना चाह रहे हैं, तो जैसे ये भागलपुर, तो हम भागलपुर पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये भागलपुर पे क्लिक करेंगे तो भागलपुर जो डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्रांच होंगे, sbi के जितने भी ब्रांच होंगे, सारा आपके पास यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। यहाँ देखिए नीचे होगा, ठीक है, सिलेक्ट ब्रांच, यानी कौन सा ब्रांच का आप जानना चाहते हो। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्रांच होंगे वो सारे आपके पास आ जाएंगे। अब आपको किस ब्रांच का जो है ifsc code जानना चाहते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ से जो है सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए कोई मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि अलीगंज ये लिखा है, जैसे हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे जो है ifsc search, इस पर आप क्लिक कर देंगे।
जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो है ifsc code आपको मिल जाएगा। इस ब्रांच का, sbi के इस ब्रांच का आपको ifsc code मिल जाएगा, ठीक है। अगर हम दूसरे bank की बात करते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल के लिए हम दूसरे bank की बात करते हैं, जैसे हम कोई एक और, जैसे कि पंजाब नेशनल bank ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ से लेने के बाद जो है यहाँ पे जैसे पंजाब नेशनल bank ले लिया, सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आज जो पंजाब नेशनल bank खुला है या बंद है, आप ये भी जान सकते हैं, ठीक है। सारा चीज़ हर bank में आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलेगी। जैसे आज पंजाब नेशनल bank खुला है या नहीं है, तो यहाँ पे जो है आपको क्लिक करना है bank हॉलीडे, ठीक है। यहाँ मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए आज जो पंजाब नेशनल bank जो है आज ओपन है, ठीक है। अगर क्लोज रहेगा तो यहाँ पे जो क्लोज आ जाएगा लिखा हुआ, ठीक है। ये बिहार में, यहाँ भी आपको ये सिलेक्ट भी करना होगा कि कहाँ पे ये सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। ये सारे फीचर और भी इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, और भी आप फीचर्स का जो है यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो है देखिए फ़ोन बैंकिंग, नेट बैंकिंग, ये सारी चीज़ है। लोन कैलकुलेट भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आरटीओ व्हीकल्स इंफॉर्मेशन, ये सारी यहाँ फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएंगे। चाहे तो आप जो खुद से अपना एटीएम कार्ड भी ब्लॉक कर सकते हैं, अगर इन फ्यूचर अगर आपका एटीएम कार्ड खो जाता है, ठीक है, अगर खो जाता है तो आप जो स्टैंड तुरंत से ब्लॉक कर सकते हैं। जैसे इस पर आप जाएंगे एटीएम पे, एटीएम पे जाने के बाद, ठीक है, जैसे आप एटीएम पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ब्लॉक एटीएम कार्ड, इस पे जैसे आप जाएंगे उसके बाद जो अपना एटीएम कार्ड को जो ब्लॉक कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ से कस्टमर केयर के द्वारा जो आईवीआर के थ्रू जो है अपना ब्लॉक करवा पाएंगे, ठीक है। ये सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। तो I hope कि ये आपको video बहुत पसंद आएगा। अगर आपको ये video पसंद आया तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.